नमस्कार, DD News के इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं Sudhanshu Ranjan और अभी हम बैठे हुए हैं श्रीनगर के राजभवन में और हमारे मेहमान अति विशिष्ट मेहमान हैं Jammu & Kashmir के राज्यपाल श्री Satya Pal Malik. जैसा कि आप जानते हैं, जिसकी काफ़ी चर्चा हुई कि 50 वर्षों के बाद एक राजनीतिक व्यक्ति को राज्यपाल बनाया गया है और अभी बहुत अहम समय है इस राज्य के लिए, तो अभी हम उनसे बात करेंगे कि राज्य के बारे में उनकी क्या योजनाएं हैं। बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आपके बनने के बाद जो सबसे ज़्यादा चर्चा हुई वो इस बात की थी कि 50 वर्षों के बाद एक राजनीतिक व्यक्ति को ये पद मिला है। अब राज्यपाल का पद तो वैसे राजनीतिक होता नहीं है और संविधान सभा में तमाम तरह की बातें भी हुई थी, तो उस विस्तार में तो नहीं जाना है और आपने उसके बाद काफ़ी वक्तव्य भी दिए। तो सबसे पहले आपकी प्रतिक्रिया इसी पे हम जानना चाहेंगे कि इस पे आपको क्या कहना है।
देखिए, इस पे मुझे ये कहना है कि Jammu & Kashmir की जो समस्या का मूल है वो है संवाद का, एक्सेसिबिलिटी का, लोगों की समस्याओं को जानने का, उनका निदान करने का। उसमें राजनीतिक आदमी ज़्यादा प्रभावी हो सकता है, ऐसा मैं समझता हूँ और मैंने आके यहाँ देखा है और मैंने कोशिश की है कि मैं ख़ुद को और राजभवन के दरवाज़ों को उपलब्ध करूँ जनता के लिए।
जी।
मुझको कोई व्हाट्सअप भी आया है, मैं उस पर भी रिएक्ट किया हूँ। किसी मोहल्ले से मुझे आया कि हमारे यहाँ वाटर लॉगिंग हो, हो गई है और मैं दिल्ली में था, मैंने फ़ौरन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दो दिन में वो सारा पानी निकलवाया।
जी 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 जी।
किसी बच्चे का आ गया, एक दिन यहाँ बिना टाइम लिए लड़के लड़कियाँ आ गए, उनका इम्तहान सरकना था पब्लिक सर्विस कमीशन का। मैंने कहा देखो ये मेरे हाथ का नहीं है, चूँकि ये ऑटोनॉमस बॉडी है, पर मैं प्रयास करूँगा और मैंने लगभग समझिए फिफ्टी परसेंट उनका टू their satisfaction निपटाया। तो अगर आप सुनेंगे, लोगों के लिए उपलब्ध रहेंगे, बीच में रहेंगे, तो आप बेटर राज्यपाल होंगे।
ये बात तो बिल्कुल सही है कि जो समस्या है वो लोग कहते हैं ट्रस्ट डेफिसिट, जो विश्वास की कमी होगी, इसके जो भी कारण हो, कई ऐतिहासिक उसके कारण हैं, बहुत सारी बातें हैं जिस पे चर्चा होती है। आपने जो वक्तव्य दिया ये भी कहा कि आप प्रोटोकॉल को तोड़ करके लोगों से मिलेंगे, उनके दिल और दिमाग को जीतने की कोशिश करेंगे। सही बात है कि जब हम कहते हैं कि एक्सेशन हुआ, भारत से राज्य मिला, तो केवल एक भूमि का एक्सेशन नहीं है, वो दिल का भी है, इमोशनल इंटीग्रेशन भी है। तो उस इमोशनल इंटीग्रेशन के लिए, भावनात्मक जुड़ाव के लिए क्या-क्या योजनाएं आपके पास हैं?
देखिए, इसमें बेसिकली कुछ तो डेवलपमेंट की है, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव हैं, प्रशासनिक है। मिसाल के तौर पे रमज़ान के दिनों में, मुहर्रम के दिनों में, इम्तिहान के दिनों में, होली दिवाली के दिनों में, इनमें लोगों को बिजली जब नहीं मिलती है तो बहुत गुस्सा आता है। मैंने आर के सिंह साहब आए हुए थे, उनके सामने ये प्लेज कराया उनसे भी और अफसरों से भी कि इन मौक़ों पे हम जो बड़े शहर हैं कम से कम उनमें पूरा 24 घंटे बिजली देंगे। तो इससे लगता है कि भाई हम उनकी चिंताओं के लिए वरीड हैं। हमने जितने यहाँ के प्रोजेक्ट, चाहे वो पुल थे, सड़कें थी, इनकम्प्लीट पड़े हुए थे फॉर वेरियस वेरियस रीजंस, हमने तय किया एक कंपनी बना के हम आठ हज़ार करोड़ रुपया बैंकों से ले रहे हैं और उनको सबको हम विद इन फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ काम शुरू हो जाएगा। कुछ पे छः महीने में ख़त्म कर देंगे, कुछ का एक साल में कर देंगे। तो असली चीज़ ये है कि हम उनकी समस्याओं को निपटाएं। यहाँ बाढ़ आई थी, मैंने आते ही सबसे पहली मीटिंग बाढ़ की तैयारी के लिए कि बाढ़ आ गई तो क्या क्या, तो मैं सेटिस्फाइड था, काफ़ी अच्छा काम अफसरों ने किया। लेकिन फिर उनको फर्दर बताया, जहाँ ड्रेजिंग नहीं हुई थी ड्रेजिंग कराइए, ये कराइए, वो कराइए। फिर डल लेक की मीटिंग ली और डल लेक में हम बड़े पैमाने पे काम शुरू करने जा रहे हैं और मुझे लगता है कि डल लेक को हम पहले जैसी कर लेंगे सफाई।
तो उतनी सफाई हो जाएगी।
जी,
नहीं, ये बात तो जो आप कह रहे हैं कि विकास की बात, यही समस्या है। जो केंद्र से धन आता है, अब चूंकि विशेष राज्य का दर्जा है इसलिए नब्बे प्रतिशत तो केंद्र धन देता है, जो बाकी दस प्रतिशत है वो भी कर्ज के रूप में राज्य सरकार को मिल जाता है। लेकिन भ्रष्टाचार एक ऐसी समस्या है ना कि लोगों तक उसका लाभ नहीं पहुंच पाता है।
वो भ्रष्टाचार यहाँ प्रशासन में काफ़ी है, मुझे ये कहने में कोई झिझक नहीं है। दो तीन बड़े अफसरों पे कार्रवाई हुई है, जेल गए हैं बड़े अफसर एमडी लेवल के, और बाकी मैं सब फिगर्स इकट्ठा कर रहा हूँ, जानकारी कर रहा हूँ। जिनके पास भी डिसप्रोपोर्शनेट एसेट्स होंगे वो सब सरकार अपने कब्ज़े में लेगी। बड़े से बड़े अफसर को अगर भ्रष्टाचार करेगा वो किसी के भी इंटरवेंशन से नहीं बचेगा, उसके साथ हम सख्ती से पेश आएंगे। चूँकि जिनका, जिनके हिस्से का पैसा वो खा रहे हैं वो तो बहुत बुरे हाल में है। साधारण आदमी Jammu & Kashmir का बहुत गुर्बत में है, तो हम उसका हाथ पकड़ेंगे।
यही तो समस्या है कि मैं यहाँ देख रहा हूँ कि कई पुल हैं, सालों साल मतलब उसकी तैयारी ही चल रही है, बन ही रहा है।
हाँ पड़े वो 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 आप अगले साल आइए, सब आपको कंप्लीट मिलेगा।
ये तो बहुत अच्छी बात है। अस्सी हज़ार करोड़ रुपए का केंद्र सरकार ने पैकेज दिया, उसकी इकसठ योजनाएं चल रही हैं, लेकिन वही है उन योजनाओं का भी क्रियान्वयन जो है वो कब पूरा होगा।
देखिए, बिजली का प्रेजेंटेशन कराया था और आर के सिंह ये कह के गए कि सबसे बढ़िया काम यहाँ हो रहा है। नाइन्टी परसेंट जो काम था रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन का, घर उज्ज्वला योजना का, घर में कनेक्शन देने का, बल्ब पहुंचाने का, वो हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया और ये कह दिया कि तीन महीने में हम ये कह सकें कि हमारा हर घर में उजाला है।
जब आप कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार के खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी, तो जो अतीत में जो भ्रष्टाचार की घटनाएं हुई हैं उनमें प्रशासनिक अधिकारी हो सकते हैं, कोई राजनीतिक व्यक्ति हो सकता है, मंत्री हो सकता है, सब पे कार्रवाई करेंगे?
देखिए, राजनीतिक व्यक्ति के मामले में एक पेचीदगी है। अगर आप करेंगे तो कहेंगे साहब ये राजनीतिक कारणों से कर रहे हैं। हम ऐसा सिस्टम इवॉल्व करेंगे जो जांच करेगा कि जिस पे किसी की ये उंगली ना उठे कि वो किसी पक्षपात में कर रहा, फिर उसके रास्ते में जो भी आएगा उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
नहीं, ये आरोप तो लगता है कि राजनीतिक व्यक्ति, लेकिन राजनीतिक व्यक्ति भ्रष्टाचार करेगा तो उसका भी तो हाँ।
वो वो करता है तभी नीचे होता है, गंगोत्री खराब होती है तभी गंगा गंदी होती है।
दूसरी बात यह है जो भावनात्मक जुड़ाव की बात है। जब मैं यहाँ के लोगों से बात करता हूँ तो कुछ उदाहरण देते हैं, कहते हैं कि देखिए 1948 में 47 में जो स्थिति थी, एक वादा किया गया, सब कुछ है। आप मानते हैं कि कश्मीर जिस तरह से बिहार है, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक की तरह तो नहीं है, एक आपने विशेष राज्य का दर्जा दिया, आश्वासन दिया, श्रीनगर में आपको जवाहरलाल नेहरू के नाम पे बहुत सारी संस्थाएं मिल जाएंगी, इंदिरा गांधी के नाम पे सड़क मिल जाएंगी, लेकिन एक भी कश्मीर के व्यक्ति के नाम पे दिल्ली में सड़क नहीं है।
नहीं,
तो आप एक राज्यपाल के रूप में क्या केंद्र सरकार से सिफारिश करेंगे कि इस तरह की जैसे लाल देद हैं, उनमें कोई विवाद भी नहीं, कोई राजनीतिक व्यक्ति नहीं है, या शेख नूरुद्दीन हैं, ऐसे व्यक्ति जिनको लेके कोई विवाद, अगर उनके नाम पे वहाँ कोई भवन बने, कोई सड़क बने।
बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे। वो तो बहुत आसान काम है, आप मुझे एक बार सजेस्ट कर दीजिएगा, मैं लिखूंगा और उसको वो करूंगा, परस्यू करूंगा।
हाँ, यही तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि चूंकि आप एक ऐसे पद पे हैं और आप केंद्र सरकार को सलाह देने की स्थिति में हैं, तो मुझे लगता है कि शायद इससे कुछ इमोशनल इंटीग्रेशन हो पाएगा।
नहीं नहीं, ज़रूर करेंगे और ये होना चाहिए।
अभी पंचायत चुनाव होने जा रहे हैं, एक बहुत बड़ा मुद्दा जो अनुच्छेद 35 ए है वो बना हुआ है। आपने एक जो कदम उठाया उसकी मैंने देखी यहाँ सराहना लोगों ने की है कि आपने कहा कि जब चुनाव हो जाएगा, सरकार बनेगी, तो वो अपना पक्ष उच्चतम न्यायालय में रखेगी। अभी जो राजनीतिक दल इसको मुद्दा बना रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि 35 ए को लेकर के जो चुनाव में के बारे में सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो माहौल है चुनाव का कि नहीं?
देखिए, चुनाव को बायकॉट करने से पैंतीस ए पे कोई असर नहीं पड़ता है, ना पॉजिटिव ना निगेटिव, ये तो एक बहाना है। पैंतीस ए के खिलाफ इन दलों को लड़ना है, अपने वकील खड़े करें। जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं उसमें कोई पक्षधर नहीं हूँ। मैंने कह दिया है कि मैं जो स, स, जनता की इच्छा की सरकार बनेगी वही जनता की इच्छाओं की तर्जुमानी कर सकेगी।
जी।
उसके उस वक्त इसकी सुनवाई होनी चाहिए, तब तक के इसे टाल देना चाहिए। ये मैंने ऑफिशियल स्टैंड लिया है।
जी जी।
तो अब उनको हमसे शिकायत करने की कोई गुंजाइश नहीं है।
नहीं, वैसे केंद्र सरकार ने भी सुप्रीम कोर्ट में अपना कोई पक्ष नहीं रखा है।
नहीं, उन्होंने भी डेफर करने ही के लिए कहा,
उन्होंने ये कहा कि हमारा भी कोई पक्ष इस पे नहीं है।
पक्ष नहीं। हाँ, तो ये तो देखो इनके अपने पार्टियों के अपने कारण
राजनीतिक उनके जो है उनकी व्यवस्थाएं हैं, कंपल्शंस हैं।
विवशताएं हैं, उनकी पार्टियों में अंदर भी कठिनाइयाँ हैं उनके कारण से वो कर रहे हैं। लेकिन मैं पर्सनली, मेरी फारूक साहब से बात हुई थी, दो पब्लिक दो टाइम पे वो पब्लिकली मेरे साथ खड़े होकर पंचायत चुनाव का समर्थन कर चुके हैं, लोगों से वोट करने की अपील कर चुके हैं और वो ये कह चुके हैं कि ये वोट ना दिल्ली के लिए है ना यहाँ के लिए है, ये तुम्हारे लिए है। चूँकि डेवलपमेंट का हज़ारों करोड़ रुपया, नियम ये है कि उन्हीं को मिलेगा, जब प्रधान होगा तो उसी को मिलेगा, तो क्यों नहीं ले लेते हो? इससे कश्मीर का भविष्य तय हो रहा हो तो चलो कर लो, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन कश्मीर का भविष्य उससे तय नहीं हो रहा, लेकिन तुम्हारा तो हो रहा है, तो तुम उस रुपए को लो, अपना डेवलपमेंट करो, खुद मुख्तार बनो। आज अफसर के घर जाना पड़ता है, कल आप अपने आदमी के घर जाओगे, वो काम नहीं करेगा, उसको आप बुरा भला भी कह सकते हो। तो ये पंचायत चुनाव हो या म्यूनिसिपैलिटी का चुनाव हो, ये कश्मीर के लोगों के लिए है।
मतलब ये मतलब यह है कि उसमें राजनीति ज़्यादा हो रही है, कश्मीर के हितों की बात नहीं हो रही।
हाँ, बेमतलब, वो भी जानते हैं जो राजनीति कर रहे हैं, वो भी। चूँकि फारूक अब्दुल्ला ने मेरे साथ इस स्टेज से कहा लोगों से कि ये तुम्हारे लिए है, ये इनके लिए है ना मेरे लिए है। और मैं मुफ्ती साहिबा जो ये महबूबा मुफ्ती जी हैं, जब ये चीफ मिनिस्टर सी थी तब से मेरा वादा था कि मैं खाना खाने आऊँगा। तो अब मैंने इनको कहा था तीन चार दिन पहले कि मैं आपको बुलाऊंगा, तो बोली कि मैं जम्मू जा रही हूँ, लेकिन पहले मैं बुलाऊंगी। मुझे कोई प्रोटोकॉल नहीं है, चूँकि मेरे तो एक तरह से मुफ्ती जी बहुत अच्छे दोस्त थे, उनकी बेटी हमारी बेटी है।
आपकी तो पुरानी दोस्ती रही उनके पिताजी से।
तो एक दो दिन में मैं उनके यहाँ जाऊँगा और असर्ट करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इससे बाहर मत जाइए।
आपने जैसा कहा कि आप सभी नेताओं से मिल रहे हैं, चुनाव के बारे में एक बात ये कही जा रही है कि यहाँ चाहे जो भी कारण हो, सियासत हो, राजनीति हो, जो भी हो, लेकिन कई बार है कि चुनाव में लोग बाइकॉट का कॉल दे देते हैं। सिर्फ ये पंचायत नहीं, अभी जो श्रीनगर में उपचुनाव हुआ था उसमें भी मतदान का प्रतिशत बहुत कम रहा। अनंतनाग में अभी तक उपचुनाव हो नहीं पाया मुफ्ती साहब के जाने के बाद। ऐसी स्थिति में चुनाव करवाने को लेकर क्या क्या परेशानियाँ आ सकती हैं?
देखिए, चुनाव कराने को लेके कोई परेशानी नहीं है, सिर्फ थोड़ा बहुत जो है वो कुछ एरियाज़ में, साउथ कश्मीर के एक हिस्से में जो टेररिस्ट हैं वो लोगों को धमकी दे रहे हैं, हम तेजाब फेंक देंगे, ये कर देंगे। हम काफ़ी सख्ती के साथ ऐसे तत्वों से निपटेंगे और अब जो भी आदमी चुनाव लड़ेगा उसको संपूर्ण सुरक्षा देंगे, बूथ को संपूर्ण सुरक्षा देंगे, मशीनों को संपूर्ण सुरक्षा देंगे और अभी नहीं, चुनाव लड़ने वाले को हम बाद में भी सुरक्षा देंगे।
मतलब ये राज्य सरकार की तरफ से एक आश्वासन है यहाँ की।
आश्वासन है कि हम फ्री एंड, अच्छा ये भी आश्वासन है चूँकि यहाँ फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी नहीं होते हैं, इलेक्शन बिल्कुल फ्री और फेयर होगा और कोई किसी के साथ,
ये यही तो समस्या रही एक जो अब तक का इतिहास रहा, उन्नीस सौ सतहत्तर और 2002 को छोड़ दिया जाए तो बाकी चुनाव पर सवाल उठते रहे हैं।
हाँ वो है, उसी की वजह से एलियनेशन भी हुआ, that is right, मान के चलता हूँ और मैं ये नहीं होने दूंगा, आप निश्चिंत रहें।
आप ये मानते हैं कि उसी उसी की वजह से। लेकिन यही बात है कि एलियनेशन हुआ या आतंकवाद की समस्या पैदा हुई। अभी लोग कहते हैं कि आतंकवादियों की संख्या में कमी आई है, पहले तीन हज़ार आतंकवादी थे, आज दो हज़ार आतंकवादी हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो सिविल नागरिकों का समर्थन अगर है उसमें कोई बढ़ोतरी हुई है या जो आम नागरिकों की हत्या हो जा रही है किसी भी कारण से, उसको लेकर के जो संतोष पैदा
देखिए, एक तो ये दो या तीन हज़ार की फिगर गलत है।
नहीं, पहले था, अभी नहीं।
अब तो घाटी में यहाँ का लोकल तो दो ढाई सौ।
उन्हें वही कह रहा हूँ कि पहले बहुत थे, अभी संख्या बहुत कम है,
अच्छा खैर मैं उसको नहीं मानता, वो कोई मैटर नहीं करता, वो तो जिसके हाथ में आ गया वो हथियार, वो टेररिस्ट हो गया। लेकिन टेररिज्म यहाँ होता है दिमाग में।
दिमाग में होता है।
ये बड़े पैमाने पे यूथ में एलियनेशन भी है, गुस्सा है, वो पाकिस्तान को भी पसंद नहीं करता है, हमको भी पसंद नहीं करता है, वो जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, पार्टीज़ हैं, उनसे भी असंतुष्ट है। उसके साथ बहस से काम नहीं चलेगा कि हम उसको बहस से मना लें, हम अपने एक्शन से उसमें रीच करेंगे, आउटरीच करेंगे। मिसाल के तौर पे Jammu & Kashmir की फुटबॉल की टीम ने मोहन बागान को हराया। हम हर ज़िले में फील्ड दे रहे हैं, स्टेडियम बना रहे हैं, बड़े पैमाने पर लड़कों को उसमें निकालेंगे। आईपीएल के चेयरमैन आए थे मेरे यहाँ, राजीव शुक्ला। मैंने कहा आप आईपीएल की कश्मीर की टीम क्यों नहीं बनाते हो? उसमें हंड्रेड परसेंट कश्मीरी नहीं होंगे, पर कश्मीर के नाम की टीम, टीम होगी। आईपीएल का मैच कराइए श्रीनगर में, सारे देश में लड़के जाएंगे खेलने। फिर म्यूज़िकल कंसर्ट्स हों, आपस में इंटर यूनिवर्सिटी लड़कों का आना जाना हो, और वो देखें कि भाई तुम क्या चीज़ मिस कर रहे हो। जब यहाँ का आदमी बाहर जाता वो देख, जी हाँ जाएंगे तो देखेंगे कि हम मिस कर रहे हैं।
हाँ, जब देश के अन्य हिस्सों में यहाँ के लोग जाएंगे, देखेंगे,
कहीं ना जाए, मैं कहता हूँ ये अलीगढ़ यूनिवर्सिटी जाके देखें, वो तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, मुस्लिम लड़के हैं, उनको देखो कितनी शान से और आज़ादी के साथ रहते पढ़ते हैं। तो खुद शेख अब्दुल्ला वहाँ पढ़े थे। तो ये जब होगा, बेसिकली यूथ को हम आउटरीच करने की कोशिश करेंगे। वो अभी मैं कहता हूँ एकदम उसमें हमें कामयाबी नहीं मिलेगी, लेकिन बहुत जल्दी हम उसमें इनरोड्स करेंगे।
हाँ, मतलब वही है कि उनको गले से लगाने की ज़रूरत है और ये बताने की ज़रूरत है कि जिस रास्ते पे वो जा रहे हैं।
दूसरे दूसरे क्या होता है कि जहाँ बहुत ज़रूरी होगा वहीं फोर्सेस फोर्स यूज़ करेंगी। तो होता क्या है कि एक आदमी जब मरता है उसके जनाजे में दस हज़ार आदमी शरीक होता है, उस दस हज़ार में दस आदमी टेररिस्ट हो जाता है। तो वो सिचुएशन अवॉइड करेंगे। और मैं लोगों से भी ये अपील करूंगा कि अपने बच्चों को समझाएं, अगर कहीं एनकाउंटर हो रहा है, फोर्सेस तो अपना काम कर रही हैं, वो आपकी भी रक्षा करती है। टेररिस्ट जब खुले छुट छुट्टे थे तो ये लोगों के घरों में घुस जाते थे, बच्चियों की बेइज्जती करते थे। तो उनसे जब एनकाउंटर हो रहा हो, अगर वो निहत्थे हों तो तुम उसकी मदद को जाओ, लेकिन अगर वो भी सामने से गोली चला रहे हैं तो फिर आपको पथराव करने का अधिकार नहीं है, वो आप ना करें, उसको अवॉइड करें।
इधर एक जो घटना हुई जिसमें कि यहाँ के पुलिस वालों के रिश्तेदारों का अपहरण कर लिया गया, उसमें ये खबर आई कि उसमें राजभवन की भी भूमिका थी छुड़वाने में, और जो मिलिटेंट थे उनके जो रिश्तेदार थे उनको छोड़ा गया। उस पर आप कुछ कहना चाहेंगे कि क्या
नहीं नहीं, वो सब वो वो बिल्कुल गलत खबर है।
गलत है?
राजभवन का कोई लॉ एंड ऑर्डर के मामले में हम कोई दखल नहीं देते हैं। जहाँ तक इस घटना का ताल्लुक है, इसमें कोई रिश्तेदार नहीं छोड़े गए। एक बुजुर्ग थे जो बिठा रखे थे, वो वैसे ही छोड़ दिए जाने चाहिए थे, भाई तुम्हारा लड़का अगर टेररिज्म कर रहा है तो आपका क्या कसूर है, उसको क्यों, उसको बिठाना ही नहीं चाहिए। खैर जब छोड़ दिया गया उसके बदले में नहीं हुआ, मैं इस पे अभी बोल नहीं पाऊंगा, डिफरेंट रीजंस हैं जिसमें वो उन्होंने छोड़ भी दिए, वो आ भी गए, और उनमें कुछ के जाने के भी कारण, कोई किसी से कनेक्टेड था, कोई किसी से कनेक्टेड था, वो कोई बड़ी चीज़ नहीं थी कि पुलिस वालों के लोग उठा लिए। उसमें बहुत से लोग ऐसे भी थे जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी से संबंधित थे।
यानी जो मीडिया में खबरें हैं वो पूरी तरह से सही नहीं थी।
हाँ, ना ना, बिल्कुल गलत है। और हम, मैं तो बिल्कुल सिक्योरिटी फोर्सेस के किसी काम में दखल नहीं देता हूँ। आर्मी के चीफ आए थे, निर्मला जी आई थी, हमने कहा आप हमें बताओ आपको क्या-क्या फैसिलिटीज़ चाहिए।
एक, एक बात यहाँ आती है बार बार कि जैसे आपके पहले भी जो राज्यपाल थे कि मतलब राजभवन में और आर्मी में भी कई बार बहुत सारे मुद्दों में मतभेद हो जाता है, क्योंकि सेना कुछ अपने ढंग से काम करना चाहती है, राजभवन को लगता है कि ये उचित नहीं, ऐसे काम किया जाना चाहिए। तो वैसे में आपका दृष्टिकोण क्या रहता है?
देखिए, सेना बहुत कठिन परिस्थितियों में काम कर रही है और सेना का सिविलियंस के साथ डीलिंग जो है बहुत थोड़ी है, वो तो बॉर्डर ही पे काम कर रही है और सक्सेसफुली उन्होंने इन्फिल्ट्रेशन को बहुत हद तक, बहुत दूर तक रोक दिया है। तो हमारा उनसे कभी कन्फ्लिक्ट आने का सवाल ही नहीं उठता है ना, बिल्कुल।
कोई मतलब उस या तो उन जी।
और आपको मैं एक जानकारी दूँ, सेना, बीएसएफ, सीआरपीएफ, पुलिस और और जो संगठन हैं या इंटेलिजेंस एजेंसी, इनमें कमाल का विश्वास और इन आपस में वो, वो सहयोग है। आपने देखा होगा अमरनाथ यात्रा सक्सेसफुली शांतिपूर्वक गुजर गई, ऐसे ही नहीं गुजरी वो।
जी।
इनमें आपस में कोऑर्डिनेशन था, फिदाइन दस्ते घूम रहे थे वहाँ, कुछ को नैब किया गया और जो टेररिस्ट इस इरादे से थे कि हम वो करेंगे, इसको यात्रा को बिगाड़ेंगे, उनको न्यूट्रलाइज किया गया, लेकिन वो एक से नहीं हुआ, तीन तीन लेयर सिक्योरिटी की दी।
नहीं, वो तो बात है कि घटना नहीं घटती है तो पता नहीं चलता, घटने के बाद पता चलता है।
जी जी,
नहीं घटे उसके लिए क्या क्या एहतियाती कदम उठाए गए ये तो लोगों को पता चलता नहीं है।
वो नहीं पता चलता। नहीं, एक्सेलेंट काम किया सभी ने, और सिविल अथॉरिटीज़ ने भी, हेल्थ वालों ने और आपके मेडिकल वालों ने, मेडिकल कैंप्स लगे थे। लोकल पॉपुलेशन जो सब जगह मुस्लिम पॉपुलेशन थी, उनके सहयोग के बिना यात्रा हो ही नहीं सकती है, उन्हीं के इलाकों से यात्रा गुजरती।
नहीं, अमरनाथ में तो खैर मुसलमानों का बहुत सहयोग रहता है, वहाँ वो सारी दुकानें भी जो होती हैं और सारा सामान।
वो भी नहीं, यहाँ से देखिए आप लेके अनंतनाग से और इधर से यहाँ से होके गुजरती है, बालटाल होके, सारी तो 90% मुस्लिम पॉपुलेशन है।
जी जी। और उन्हीं के कारण यात्री जो है पहुँच भी पाते हैं वहाँ तक, वो सारे सामान भी तो उन्हीं से लेते हैं।
नहीं, मैंने देखा है मुस्लिम लड़कों को 80 साल की बुढ़िया को कंधे पर रख के दर्शन कराते हुए।
इन्हीं बातों को जो है जनता तक पहुँचाने की ज़रूरत है ना कि ये ये भी
नहीं, अभी तो जनता को ये भी पता होना चाहिए कि अमरनाथ की गुफा जो थी ये किसी हिंदू ने नहीं खोजी थी, ये मुसलमान भाई ने खोजी थी।
जी। जी।
और इसका वो जो पुजारी समझिए, कुछ समझिए, जिसको उसका वो जाता है चढ़ावा, अब तो श्राइन बोर्ड बन गया, लेकिन उसी को एक हिस्सा मिलता है।
हाँ, ये बात है कि इतिहास तो सांप्रदायिक सौहार्द की ही बात बताता है, लेकिन किसी कारण से
यहाँ जैसा सांप्रदायिक सौहार्द तो पूरे देश में नहीं था। कश्मीर में उन्नीस सौ सैंतालीस में जब जम्मू में दंगा हो रहा था, पंजाब में दंगा हो रहा था, सब तरफ दंगा हो रहा था, एक भी कम्युनल किलिंग नहीं हुई।
कोई दंगा नहीं हुआ। नहीं, गांधी जी ने कहा था कि मुझे कश्मीर से रोशनी मिलती है, ये गांधी जी का वक्तव्य है।
हाँ,
एक और मुद्दा है Jammu & Kashmir में, एक तरफ तो पूरे राज्य को भारत से पूरी तरह जोड़ने का मामला है, स्वायत्तता का मामला है, लेकिन दूसरी ओर जम्मू और लद्दाख के लोग कहते हैं कि राज्य के अंदर स्वायत्तता जो है वो उनको प्राप्त नहीं है, जम्मू को प्राप्त नहीं है, लद्दाख को प्राप्त नहीं है। उस पर आप कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, इम्बैलेंस तो है डेवलपमेंट में। मैं ये कोशिश करूँगा कि डेवलपमेंट बराबर हो सब जगह। बाकी ये कि अगर हम इसको स्वायत्तता के नाम पे बांट देंगे तो वो तो गलत होगा। हम चाहेंगे इंटीग्रेशन हो इन सबका कश्मीर के साथ और कश्मीरियों का इनके साथ, लेकिन डेवलपमेंट में हम उनको बराबर कर देंगे,
ये ये आपकी ओर से प्रयास होगा, क्योंकि ये ये बहुत लंबा आज की शिकायत नहीं है, ये शिकायत बहुत पुरानी है जम्मू और लद्दाख की।
पक्का पूरा। बेसिकली इसमें बहुत सारे रीजंस हैं, मैं उस पर नहीं बोलना चाहूँगा, क्योंकि बहुत से लोग ये भी चाहते रहे कि कश्मीर का भी डिवीज़न हो जाए, इसलिए भी चीज़ें उठाई जाती हैं। लेकिन कश्मीर तो कश्मीर है, इनको मिलके ही कश्मीर बनता है।
जी जी जी। नहीं, कश्मीर तो खैर पूरा ही कश्मीर है, अब वो जो भी ऐतिहासिक कारण थे आज वो अलग हो गया। संसद में हमारा प्रस्ताव भी है कि वो भी वापस आना चाहिए, लेकिन अब उस विवाद में जाने का भी कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो तो एक अंतर्राष्ट्रीय विवाद हो जाता है। अंत में चूँकि समय कम है, आपसे यही कहेंगे कि आप क्या उम्मीद कर रहे हैं अपने कार्यकाल में इसको जोड़ने में, पूरे Jammu & Kashmir के अंदर जो है संतुलन लाने में और देश के साथ इसको जोड़ने में, जो एलियनेशन की बात आप कह रहे थे, कितने आशान्वित हैं कि आपको सफलता मिलेगी?
देखिए, मैं लगभग पचास साल से पब्लिक लाइफ में हूँ और मेरा इमेंस फेथ है पब्लिक में। अगर हम नेक नियति से काम करते हैं तो हमको पब्लिक का सपोर्ट मिलता है। मैं आपको ये आश्वस्त करता करता हूँ कि मुझसे अनजाने तो गलती हो सकती है, लेकिन मैं जानबूझ के कश्मीर की जनता की कोई फीलिंग हर्ट नहीं करूँगा, उनका कोई नुकसान होने नहीं दूंगा, उनके कल्याण के जन कल्याणकारी कार्यक्रम को ईमानदारी के साथ लागू करूँगा, भ्रष्टाचार को रोकूंगा, एडमिनिस्ट्रेशन को सेंसिटिव और जिम्मेवार बनाऊंगा। और जो एक मैं आपको बता नहीं पाया, मैंने सब डीसीज़ को कहा कि हफ्ते में एक दिन आप सिर्फ ग्रीवेंस सुनेंगे, और जितने हमारे सलाहकार हैं उनको कहा कि हफ्ते में एक दिन एक ज़िले पे आप जाएंगे और लोगों से मिलेंगे। यहाँ बड़ी शिकायत ये भी थी कि सब सुनवाई नहीं होती है।
नहीं, अकाउंटेबिलिटी की समस्या, जवाबदेही नहीं है, भ्रष्टाचार ही नहीं है, जवाबदेह भी यहाँ के अधिकारी नहीं है।
वो तो मैंने कहा कि अगर आप जाएंगे और आपसे शिकायत होगी तो अगले हफ्ते मैं आपसे जो जो शिकायतों की आप लिस्ट बना के लाना, मैं फिर अगले हफ्ते पूछूंगा इनमें से किस किस को आपने कैसे एड्रेस किया।
आपने एक और वक्तव्य दिया था, आपने कहा कि आपकी नियुक्ति के केवल दो घंटे पहले आपको सूचना मिली कि आपको Jammu & Kashmir जाना है।
मुझको अचानक कहा गया कि आप जाइए और कल ही ओथ ले लीजिए, तो उसमें फिर कोई दाएं बाएं की गुंजाइश नहीं रहती।
<laughs> जी नहीं, लेकिन इसका मतलब केंद्र सरकार ने काफ़ी भरोसा करके आपको एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी।
मे, मेरे मेरे नहीं, इस मुद्दे पे तो लगभग काफ़ी दिन से चर्चा चल रही थी, कौन हो, कई तरह के व्यूज़ थे, वो भी था, आर्मी का भी था, ये भी था।
जी हाँ, कई नौकरशाह के भी नाम आ रहे थे।
मुझे नहीं कोई अंदाज़ था, ना मैं उस रेस में था। I was very happy with Bihar, वहाँ मैं काम भी कर रहा था, आप देखिएगा जी, उस पर भी क्या एजुकेशन पे मैंने काफ़ी काम किया, बीएड की बीमारी ख़त्म की, वहाँ मैं खुश था।
जी हाँ, आपने मुजफ्फरपुर एक घटना पर भी आपने जो है सक्रियता दिखाई। जी
लेकिन जब हुक्म हुआ तो मैं, मेरे पास उस वक्त कोई आने का, चूँकि पटना से सीधे यहाँ कोई फ़्लाइट है नहीं, और ये लगभग दोपहर को मुझे बताया गया दो बजे, तो फिर मैंने चार्टर्ड फ्लाइट कराई सरकार से, उसी से यहाँ आया और उसी से फिर वापस ओथ लेने के बाद पटना गया अपने लत्ते कपड़े लेने के लिए।
जी
तो ये अचानक हुआ।
बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया दूरदर्शन को और काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपने दी।
नहीं नहीं, शुक्रिया, मैं भी आभारी हूँ, चूँकि दूरदर्शन की जहाँ जहाँ पहुँच है बाकी लोगों की नहीं है, तो मुझे लगे लगता है कि उन लोगों तक मेरी बात पहुँचेगी आपके माध्यम से।
जी जी
आपका धन्यवाद करता हूँ मैं।
नहीं, ज़रूर ज़रूर, और हम भी इसी उम्मीद से आपके पास आए हैं कि जनता तक जो है संदेश जाएगा।
जी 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 जी, thank you.
बहुत धन्यवाद।